हेलो दोस्तों, आप सबों का स्वागत है d_education के यूट्यूब चैनल पे। मैं आप सबों का दोस्त धनजी आज फिर से जुड़ चुके हैं अपने सेट के साथ जो super 25 के नाम से जाना जाता है। आज यह सेट नंबर 33 है, यानी 33 के साथ जुड़ चुके हैं। यह जो सेट होता है सोमवार से लेकर शनिवार तक होता है। इस बार सोमवार को नहीं हो नहीं हो पाया क्योंकि सोमवार को हम नहीं थे, इसलिए सोमवार को नहीं हो पाया था। तो यह सेट ऐसे होता है सोमवार से लेकर शनिवार तक। सोमवार को इस बार नहीं हो पाया है क्योंकि हम नहीं थे यहाँ पे, नहीं होने के कारण से नहीं हो पाया था, अन्यथा सोमवार से लेकर शनिवार तक होता है। तो एक बार क्लास को सभी के पास शेयर कर दीजिए और फटाफट से जुड़ जाइए सभी लोग, ताकि जुड़ने के बाद क्लास को स्टार्ट कर दिया जाए। तो फटाफट से क्लास को शेयर करें मेरे भाई सभी लोग। और आज कुछ बात भी किया जाएगा, कुछ बात भी हम लोग करेंगे, तो पहले सभी लोग को जुड़ जाने दीजिए, उसके बाद बात करेंगे हम लोग। तो एक बार क्लास को शेयर करें सभी लोगों के पास और क्लास को स्टार्ट कर दिया जाए। तो मेरे भाई सभी के पास क्लास को शेयर करो, क्योंकि आज हो सके सभी को पता ना हो कि आज क्लास होगा या नहीं होगा। तो एक बार क्लास को पर्सनली सभी लोग के पास भेज दीजिए, सेंड कर दीजिए, ताकि सभी लोग इससे जुड़ जाएं, क्योंकि सभी लोग को पता होगा कि आज क्लास होगा या नहीं होगा। तो एक बार सभी लोग क्लास को शेयर कर दीजिए थोड़ा सा, और सभी लोग को वेट कर लिया जाए और देख लिया जाए कि कौन-कौन से लोग पहुंच पाते हैं। और क्लास को शेयर करिए थोड़ा सा कि जल्दी से लोग जुड़ जाएं, और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे और उससे जुड़ी जो क्वेश्चंस है, आज के क्वेश्चंस कौन-कौन से क्वेश्चंस बने हैं देखेंगे। तो एक बार क्लास को शेयर करें मेरे भाई सभी लोग। और सोमवार को क्लास नहीं ले पाए उसके लिए सॉरी, क्योंकि नहीं थे, नहीं होने के कारण से नहीं आ पाए थे। यहाँ पे होते तो क्लास लेते, लेकिन थे नहीं तो क्लास नहीं हो पाया, चले गए थे कहीं दूसरे तरफ। तो जल्दी से क्लास को शेयर करिए मेरे भाई, तो जल्दी से करिए, जल्दी से क्लास को शेयर करो मेरे भाई, और क्लास को जोड़ो, सब ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जोड़िए, और उसके बाद हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं। एक सेकंड तक और वेट कर लिया जाएगा, 10 सेकंड और वेट किया जाएगा, उसके बाद क्लास को स्टार्ट कर देंगे। तो सभी लोग जुड़ जाएं और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे और कुछ बाद में चल के बात भी करेंगे, जो कि कल का आंसर किया आया है और कैसे कैसे क्या किया जाए। तो जब सभी लोग जुड़ जाएंगे तब बात भी कर लिया जाएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। आप सबों को पता होता है कि इसमें साइंस होते हैं, क्या होते हैं इसमें साइंस का सेट और current affairs का, दोनों का सेट होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन।
आज का पहला क्वेश्चन आपको बताना है कि किसी तल के लंबवत कार्य करने वाले बल को क्या कहते हैं? उत्क्षेप बल कहते हैं, दाब कहते हैं, बलाघूर्ण कहते हैं या खिंचाव कहते हैं। सबको बताना है कि किसी तल के लंबवत कार्य करने वाले बल को क्या कहते हैं, आप लोग बताएंगे। चलिए आप लोग आंसर करिए तब तक से इसमें एक आपको दिखाई दे रहा होगा बल आघूर्ण, जिसको कि कभी चर्चा नहीं किए हैं। बल आघूर्ण के बारे में देखिए क्या होता है। कहता है कि वह भौतिक राशि, बल आघूर्ण क्या है, तो कहता है कि वह भौतिक राशि, क्या वह भौतिक राशि, आप लोग आंसर करिएगा तब तक से, वह भौतिक राशि जो किसी वस्तु को, किसी वस्तु को क्या वृत्तीय गति या घूर्णन गति, क्या या घूर्णन गति ला देती है, उसको हम क्या कहते हैं, बलाघूर्ण कहते हैं। मतलब कि वह बल या वह कहा जाता है कि वह वैसा बल, बलाघूर्ण वह भौतिक राशि होती है जो किसी वस्तु को वृत्तीय गति में ला देती है। एक तो रैखिक गति आता है, तो क्वेश्चन आता है कि वह भौतिक राशि जो किसी वस्तु को रैखिक गति में ला देती है उसको हम बल कहते हैं। लेकिन कहता है कि वह भौतिक राशि जो किसी वस्तु को वृत्तीय गति में या घूर्णन गति में ला देती है उसको हम बल आघूर्ण कहते हैं। अब क्या होता है सर ना कि कभी-कभी पूछता है कि बल आघूर्ण बराबर क्या होता है, तो देखिएगा कि जो बल आघूर्ण है, जो बल आघूर्ण है इसका सूत्र होता है बल गुणे बल गुणे बलबाहु। यानी कि आपको पता हो गया कि जो बल आघूर्ण होता है बल गुणे बलबाहु होता है। देखिए जो होता है ना, इसको ऐसे करके इसको बोला जाता है, जिसको कि हम टाउ भी बोला जाता है या रो भी ऐसे बोलता है, और बल को एफ से और बलबाहु की जो होगी यानी त्रिज्या से होता है, ऐसे याद रखिएगा। अब बल, बल आघूर्ण बराबर होता है बल गुणे बलबाहु, तो क्या इसका सूत्र भी आप लिख सकते हैं? तो लिख सकते हैं, क्योंकि आपको पता है क्या है, आपको पता है कि बल का क्या होता है, न्यूटन होता है, और त्रिज्या का मीटर होता है, तो न्यूटन प्रति या न्यूटन मीटर, या इसी को कभी-कभी लिखता है केजी मीटर स्क्वायर, क्या केजी मीटर स्क्वायर प्रति सेकेंड स्क्वायर। यह किसका होता है, तो ये होता है आपका बल आघूर्ण का एसआई मात्रक। तो ध्यान रखिएगा कि जो बल आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या होता है, तो न्यूटन मीटर या केजी मीटर स्क्वायर पर मीटर स्क्वायर। अब इसका कभी-कभी बीमा भी पूछ देता है कि बल आघूर्ण का बीमा क्या होता है, तो होता है एम एल के पावर टू माइनस टी के पावर माइनस टू। यह क्या हुआ, बल आघूर्ण का बीमा होता है।
और क्वेश्चन क्या बन सकते हैं बल आघूर्ण से, ये भी सुनिएगा कि पूछता है कि बल आघूर्ण एक कैसी राशि है, तो यह एक सदिश राशि होती है। कैसी राशि होती है? तो यह एक सदिश राशि होती है, इस बात में ध्यान में रखिएगा। अब कभी कभी पूछता है कि बलबाहु का मान जितना अधिक होगा, जो बलबाहु है, बलबाहु मतलब कि जो त्रिज्या है, बलबाहु का मान मतलब कि जो बलबाहु का मान जितना अधिक होगा लागने वाला बल उतना ही कम होगा। मतलब कि अगर एक रस्सी को बड़ा कर दिया जाए, देखते हैं आप रस्सी को क्या करते हैं कि जब आप रस्सी को बढ़ाते जाते हैं, जब बढ़ाते जाते हैं तो जो लगने वाला बल होता है क्या होता है, कम होता जाता है। तो ये भी कभी कभी पूछता है कि जब बलबाहु में या बल आघूर्ण में जब त्रिज्या को बड़ी कर दिया जाए या बलबाहु को बढ़ा दिया जाए तो जब बलबाहु बढ़ जाता है तो जो लगने वाला बल होता है, यानी बलबाहु का मान जितना अधिक होगा लगने वाला बल उतना ही कम होगा। मतलब कि बलबाहु की भुजा जब बढ़ेगी, जब रसरी की बढ़ाते जाएंगे तो जो लगने वाला बल होता है वे क्या होता है, कम होता जाता है। ये सारे के सारे याद रखेंगे। अब कभी-कभी ना बल आघूर्ण से आपके एग्जाम्पल भी पूछ देते हैं जिनको कि आपको याद रखना है कि बल आघूर्ण का एग्जाम्पल, जैसे कि कुम्हार के चक्का चाक में लकड़ी फंसाकर जो गड्ढे की परिधि की ना होता है, जो कुम्हार बनाता है उसके गाढ़ा में लगाकर चक्कर ही ना चाहता है अवे, या जाते के हाथ से परिधर पास, जैसे कि ना जाता घर में देखता है वो भी, चापाकल का हैंडल लंबा होना, खिड़की दरवाजे का हैंडल या कब्जे दूर लगाना, ये सारे के सारे क्या हैं, बल आघूर्ण के सिद्धांत में ही कार्य करते हैं। तो मुख्यतः ये सारे के सारे बल आघूर्ण से हैं। अब रहा बात इस ऑप्शंस में और क्या है, तो इसका राइट आंसर क्या है, तो किसी तल के लंबवत कार्य करने वाले बल को तो हम उत्क्षेप बल कहते हैं। क्या कहते हैं, उत्क्षेप बल कहते हैं। इस बातों को आप भली भांति समझते हैं, ठीक है। उत्क्षेप बल या उत्प्लावन बल यही है। दाब तो सबको पता है और खिंचाव सबको पता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, गैसों में आणविक गति के वितरण पर तापमान में वृद्धि के प्रभाव के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। आपको बताना है कि जो गैस की आणविक गति है उसके वितरण में तापमान के वृद्धि के प्रभाव के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है। आज सर्वाधिक संभावित गति बढ़ जाती है, सबसे संभावित गति के साथ अणु का अंश बढ़ जाता है, वितरण व्यापक हो जाते हैं और वितरण वक्र के तहत क्षेत्र उतना ही रहता है जितना कि निम्न तापमान पर होता है। आपको बताना है कि कौन सा सत्य नहीं है, तो इसका राइट आंसर करेंगे सभी लोग कि कौन सा सत्य आंसर नहीं है।
हम लोग बात करेंगे जो एनटीपीसी का जो आंसर किया है उस पर भी बात करेंगे। अभी थोड़ा सा पढ़ लें और सभी लोगों को जुट जाने दीजिए, उसके बाद हम लोग बताएंगे कि आगे की स्ट्रेटेजी क्या हो और जिनका आया है उनको क्या करना है, जिनका नहीं अच्छा स्कोर है उनको क्या करना है। तो सभी लोग बताएंगे, पहले इसको बताइए। तो जो इसका राइट आंसर होगा बी, यह क्या है, सत्य नहीं है। क्या है, सत्य नहीं है। अब क्योंकि यह बोल रहा है कि गैसों की आणविक गति का वितरण तापमान वृद्धि के प्रभाव में सर्वा-, संभावित हो जाती है। सही बात है कि जब तापमान बढ़ाएगा तो सर्वाधिक संभावित, तो सबसे संभावित गति के साथ अणु का अंश बढ़ जाता है। अणु का अंश उतना ही रहता है, बढ़ता या घटता नहीं है, लेकिन सर्वाधिक संभावित गति बढ़ जाता है। सही बात है। वितरण व्यापक होगा, यानी कि प्रसारण भी क्या होगा, उसके सबसे अधिक हो जाएंगे। जब आप तापमान वृद्धि करिएगा तो सर्वाधिक संभावित गति बढ़ जाएगी। सही बात है कि जो गैस के अणु होंगे क्या हो जाएंगे, तेज हो जाएंगे। वितरण व्यापक हो जाएगा, मतलब कि इसका क्या होगा, प्रसारित होकर दूर दूर के कण होने लगेंगे, ये भी बात सही है। और वितरण वक्र के तहत क्षेत्र उतना ही रहता है जितना निम्न तापमान से नीचे रहता है, ये बात सही है। लेकिन सबसे संभावित गति के साथ अणु के अंश बढ़ जाते हैं, ये बात गलत है। अणु के अंश नहीं बढ़ते, अणु जितना रहते हैं उतना ही रहते हैं। यह क्या है, गलत है, इसलिए राइट आंसर बी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर, उस तापमान को क्या कहते हैं जिस पर वायुमंडलीय दाब पर द्रव उबलना शुरू कर देता है, उसको क्या कहते हैं, बताइए कि उस तापमान को क्या कहते हैं जिस पर वायुमंडलीय दाब पर द्रव उबलना शुरू कर देता है। क्या संलयन की गुप्त, गुप्त उष्मा, क्वथनांक या उदासीनीकरण की उष्मा या गलनांक। देखिए दो चीज होता है, एक होता है ठोस, द्रव और गैस, ठीक है। ठोस से द्रव में, ठोस से द्रव में जो होता है उसको हम गलन कहते हैं। क्या हो रहा है, गलन कहते हैं। जब कोई वस्तु ठोस से द्रव बन जाए उसको गलन, और जिस ताप पर ठोस वस्तु द्रव में परिवर्तित होने लगे उसको हम गलनांक कहते हैं। मतलब कि वह तापमान जिसका, जिस तापमान पर ठोस द्रव में परिवर्तित होने लगे उसको गलनांक कहते हैं। द्रव के गैस में बदलने की घटना को हम क्या कहते हैं, द्रव के, द्रव से गैस में बदलने की घटना को हम वाष्पन कहते हैं। क्या कहते हैं, वाष्पन कहते हैं या वाष्पीकरण कहते हैं। अब एक क्रिया और ठोस से डायरेक्ट गैस में हो जाएगा उसको हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन कहा जाता है। अब यह क्रिया उल्टा भी हो सकती है, गैस से द्रव में बदलने की घटना को क्या कहते हैं, तो इसको हम कहते हैं संघनन।
ठीक ना। और द्रव से ठोस में बदलने की क्रिया को हम हिमीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? हिमीकरण कहते हैं, याद रखिएगा। और जिस तापमान पर, क्योंकि जिस तापमान पर कोई द्रव उबलना प्रारंभ करता है उसको हम द्रव का क्वथनांक कहते हैं। जब उबलना प्रारंभ होता है उसको द्रव का क्वथनांक कहते हैं। इस बातों को भी ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किसी विस्फोटक के कारण, मतलब कि कोई विस्फोटक के कारण समुद्र के तल पर बनने वाले लहरें होती हैं, अनुप्रस्थ होती है, अनुदैर्ध्य होती हैं, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दोनों होती हैं। आपसे पूछा है कि समुद्र के तल पर बनने वाले क्या होते हैं जब आप कुछ विस्फोट करिएगा, तो जल्दी से इसका आंसर करेंगे क्या होगा, तो फटाफट से इसका आंसर करेंगे। तब तक से हम आपको बता देते हैं कि अनुप्रस्थ की अगर बात कहा जाए, जो अनुप्रस्थ होता है, अनुप्रस्थ में जो तल होते हैं जो कंपन करते हैं वे ऐसे कंपन करते हैं, ठीक है, यानी कि श्रृंग और गर्त में करते हैं। जबकि जो अनुदैर्ध्य होता है, अनुदैर्ध्य में जो होता है वे कंपन जो होता है समानांतर होता है, संपीड़न और विरलन में चलता है, ऐसे करके चलता है। तो याद रखेंगे कि अनुप्रस्थ जो होता है वे श्रृंग और गर्त में चलता है, जबकि अनुदैर्ध्य जो होता है संपीड़न और विरलन में चलता है। अब रहा बात, आपसे पूछा है कि समुद्र के तल पर बनने वाली लहरें कैसी होंगी, तो अनुदैर्ध्य तरंग होंगी। आपको यहाँ तल और सतह में कंफ्यूजन हो जाता है, क्योंकि देखिए अगर आपसे पूछे कि समुद्र की तल, तो समुद्र की अगर यह ऊपरी सतह होता है, ऊपर वाले भाग को सतह बोलते हैं, और जो नीचे वाला भाग होता है उसको तल बोलते हैं। ऊपर वाले भाग को सतह बोलते हैं। तो जब कोई भी विस्फोट होगा, क्या होगा, जब विस्फोट होने के कारण, जब विस्फोट होता है समुद्र में, तो जब विस्फोट होता है तो जो उसके तल में होता है, जो तल में होता है वे होता है अनुदैर्ध्य तरंग, जबकि उसके सतह पर होता है अनुप्रस्थ तरंग। क्या होता है? अनुप्रस्थ तरंग। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता कि बताइए कि विस्फोट के कारण समुद्र तल में कैसा तरंग उत्पन्न होता है, तो अनुदैर्ध्य तरंग, क्योंकि जो यहाँ पे गमन करेगा वे समानांतर रूप से गमन करेगा, ऐसे गमन करेगा, ठीक है। जब ऐसे गमन करता है समानांतर रूप से, उस घटना को हम अनुदैर्ध्य कहते हैं। जबकि सतह पर कुछ ऐसे लहरें आएंगी, ऐसे ऐसे चलेंगी, तो यह घटना होता है अनुप्रस्थ तरंग। तब विस्फोट के कारण तल में, तल याद रखना है, तल इक्वल टू नीचे वाला भाग, नीचे वाला भाग मतलब अनुदैर्ध्य होगा और सतह पे अनुप्रस्थ होगा। अगर क्वेश्चन पूछ देता है कि विस्फोट के कारण समुद्र में कैसा तरंग उत्पन्न होता है, तो कहेंगे कि अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों होता है, क्योंकि सर याद रखिए, क्योंकि तल में अनुदैर्ध्य जबकि ऊपरी क्या होता है, अनुप्रस्थ होता है, याद रखेंगे। तो खाली पूछ दे कि विस्फोट के कारण समुद्र में किस प्रकार के तरंग उत्पन्न होते हैं, तो अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों होंगे। जबकि सतह पे कहेगा तो अनुप्रस्थ होगा, जबकि तली में कहेगा तो अनुदैर्ध्य होगा। इस बातों को भी आप ध्यान में रखेंगे। ये भी कभी कभी पूछता है कि ध्वनि एक अनुदैर्ध्य तरंग होता है, जबकि प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है। क्या है? अनुप्रस्थ तरंग होता है। तरंग को दो भागों में बांटा जाता है, एक होता है यांत्रिक तरंग और दूसरा होता है अयांत्रिक तरंग। यांत्रिक तरंग के लिए संचरण के लिए, क्योंकि यांत्रिक तरंग के संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, जबकि अयांत्रिक तरंग को संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। और अयांत्रिक तरंग में ही विद्युत चुंबकीय तरंग भी आता है, जो कि आपको याद होगा, क्योंकि तरंग को दो भागों में बांटा जाता है, एक यांत्रिक तरंग, दूसरा होता है अयांत्रिक तरंग। यांत्रिक तरंग के संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, जबकि अयांत्रिक तरंग के लिए संचरण के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। अयांत्रिक तरंग के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए इसे विद्युत चुंबकीय तरंग भी कहा जाता है। और विद्युत चुंबकीय तरंग में कौन होता है? तो गाय, पादरी, आलूडी जो होता है, मतलब कि गामा, दृश्य, पराबैंगनी, ये सारे के सारे जो किरण हैं आपके क्या होते हैं, तो विद्युत चुंबकीय तरंग होते हैं। इस बातों को भी ध्यान में रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा कि कब कब होगा। तो आपसे पूछे कि तली में तो अनुदैर्ध्य तरंग, सतह पर पूछता जो सतह का ऊपर है तो अनुप्रस्थ होता। अगर तली और सतह ना करके सिर्फ समुद्र में पूछता तो कहेंगे कि वे क्या होता है, अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ दोनों हो जाते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मनुष्य में ध्वनि का श्रव्य सीमा कितना होता है? आपको बताना है कि सुनने के लिए कितना हर्ट्ज की चाहिए। तो आप सबको पता है कि ध्वनि जो होता है, एक होता है अश्रव्य, क्या होता है अश्रव्य, एक होता है श्रव्य और एक होता है पराश्रव्य। क्या होता है? अश्रव्य, श्रव्य और पराश्रव्य। अश्रव्य जो होता है, श्रव्य जो होता है 20 से बीस हजार हर्ट्ज तक। कितने हर्ट्ज तक? 20 से बीस हजार हर्ट्ज तक को श्रव्य कहते हैं। बीस हजार से ऊपर, बीस हजार से ऊपर के जो हर्ट्ज होता है उसको पराश्रव्य, और 20 से नीचे, 20 से बीस हजार हर्ट्ज तक को हम क्या कहते हैं, श्रव्य कहते हैं, और 20 से जो नीचे होता है उसको अश्रव्य कहते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा श्रव्य, अश्रव्य और पराश्रव्य, ये सारे के सारे याद रखना है। और जो मनुष्य होता है वह श्रव्य होता है, यानी कि 20 हर्ट्ज से लेके बीस हजार हर्ट्ज तक होता है। इससे कम का, 20 से कम का अश्रव्य और बीस हजार से अधिक को हम पराश्रव्य बोलते हैं, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
कोई ध्वनि जब कम सतह यानी कम से कम सत्रह मीटर की दूरी से परिवर्तित होता है तो उसको क्या कहते हैं? जब कोई ध्वनि जब कोई ध्वनि कम से कम सत्रह मीटर से लगभग दूरी से परिवर्तित होता है उसको क्या कहते हैं? प्रतिध्वनि कहते हैं। प्रतिध्वनि का स्थान कहते हैं, प्रतिध्वनि कहते हैं, अपवर्तन कहते हैं या परावर्तन कहते हैं। मतलब आपसे पूछना है, पूछ रहा है कि जब सत्रह मीटर या उससे कम की जो दूरी होती है उससे परिवर्तित होने वाले घटना को हम क्या कहते हैं? जब ध्वनि परिवर्तित होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो आप सबों को पता है कि उसको हम प्रतिध्वनि कहते हैं। क्या कहते हैं? सॉरी, यह प्रतिध्वनि, यहाँ पे प्रतिध्वनि का स्थान नहीं, प्रतिध्वनि कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? प्रतिध्वनि कहते हैं। प्रतिध्वनि का स्थान नहीं पूछ रहा है कि वह स्थान क्या कहलाता है। ध्वनि जब परिवर्तित होता है उसको हम प्रतिध्वनि कहते हैं, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपको बताना है अगला क्वेश्चन कि किसको अभिसरण दर्पण भी कहा जाता है। आपको बताना है कि अभिसरण दर्पण किसे कहा जाता है, बताइए। अवतल दर्पण को हम कनकेव मिरर, कनकेव मिरर, यहाँ पे उत्तल है, सॉरी यह उत्तल ना है तो उत्तल को कन्वेक्स मिरर, उत्तल को हम कन्वेक्स मिरर, जबकि अवतल को कनकेव मिरर कहते हैं। ठीक है, अब याद रखना है कि अभिसरण दर्पण और अपसरण दर्पण, यानी कि एक होता है अभिसारी और एक होता है अपसारी। आपको बताना, आप लोग आंसर करिए। देखिए, एक होता है अभिसारी, ठीक है, एक होता है अपसारी। अपसारी, अपसारी को हम कहते हैं डाइवर्जिंग और अभिसारी को हम कन्वर्जिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कन्वर्जिंग बोलते हैं। जो उत्तल होता है यह होता है प्लस, जो अवतल होता है वे होता है माइनस। उत्तल वाला प्लस, अवतल वाला माइनस। अब रहा बात कि किसको अभिसारी दर्पण कहते हैं, तो जो क्या करता है कि सभी प्रकाश को एकत्रित करे। क्या करे? जो सभी प्रकाश को एकत्रित करे। जब प्रकाश को जो एकत्रित करता, मतलब कि अनेक, मतलब कि बहुत बिंदु से आकर, मतलब कि अनेक बिंदुओं से आकर किसी एक बिंदु पे जो केंद्रित होता है उसको अभिसरण या हम क्या कन्वर्जिंग कहते हैं। जबकि डाइवर्जिंग क्या होता है कि एक बिंदु से निकल के क्या करे, फैलाए, एक बिंदु से चले और उसको क्या करे, फैलाए। तो जो एक बिंदु से चल के फैलाए उसको डाइवर्जिंग या अपसारी कहते हैं, जबकि अनेक बिंदु से आकर किसी एक बिंदु पर केंद्रित होता हुआ दिखा है उसको अभिसारी कहते हैं। अब यह गुण किस दर्पण में दिखाई देता है, तो जो दर्पण होता है अवतल दर्पण, जो अवतल दर्पण होता है उसका गुण होता है कि सभी प्रकाश को एकत्रित करके, सभी अनंत से बिंदु से एकत्रित करके किसी एक बिंदु पर केंद्रित करना। इसलिए अवतल दर्पण को हम अभिसारी दर्पण या कन्वर्जिंग मिरर भी कहते हैं। जबकि उत्तल दर्पण क्या करता है कि यह आपके प्रकाश को क्या करता है, डाइवर्ज करता है, एक बिंदु से निकालकर कई प्रकाशों में बदल देता है, यानी कि फैलाने का कार्य करता है। इसलिए दर्पण में हम उत्तल दर्पण को, दर्पण में अवतल दर्पण को अभिसारी दर्पण, जबकि उत्तल दर्पण को अपसारी दर्पण कहते हैं। यही कैसे क्या हो जाता है, लेंस में उल्टा हो जाता है। तो यहां लिख लेते हैं कि अवतल दर्पण, अवतल दर्पण और उत्तल लेंस, क्या उत्तल लेंस, अवतल दर्पण और उत्तल लेंस को हम क्या कहते हैं, तो कहते हैं अभिसारी दर्पण। क्या कहते हैं, तो अभिसारी दर्पण या कन्वर्जिंग मिरर कहते हैं, ठीक है। जबकि उत्तल दर्पण और अवतल लेंस, अवतल लेंस को हम डाइवर्जिंग मिरर कहते हैं, यानी कि हम डाइवर्जिंग मिरर मतलब कि अपसारी दर्पण कहते हैं। इस बातों को आप भली भांति समझते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अभिसारी पूछा था और दर्पण दर्पण का केस है तो अवतल दर्पण हो जाएगा, सी आंसर। अगला, एक चालक में प्रवाहित विद्युत धारा और विभवांतर के बीच क्या संबंध क्या है। आपको बताना है कि एक चालक है जिसमें प्रवाहित विद्युत धारा, यहाँ पे धासा नहीं है, यहाँ पे विद्युत धारा है मेरे भाई, यह ही क्या है, टाइपिंग एरर है। तो यहाँ पे विद्युत धारा और विभवांतर के बीच का संबंध क्या है, क्या आई और भी एक नियतांक है, भी, भी आई एक नियतांक है, भी गुणे आई या भी प्लस आई, आपको बताना है। तो जल्दी से आप लोग बताएंगे कि इसका राइट आंसर क्या होगा। और इस क्वेश्चंस के बाद हम लोग थोड़ा सा चर्चा करेंगे कि क्या होने वाला है, कौन-कौन से, क्या हम लोग आगे का स्ट्रेटेजी हो, क्योंकि कल एनटीपीसी का हम लोगों को पता है कि आंसर की आ गया है, और जो बच्चों का यानी जो मेरे दोस्तों का कम भी है तो अब उनके पास क्या है और आगे की रणनीति हम लोग क्या रखें जिससे कि आगे हम लोग की सफलता मिल सके। तो देखेंगे इसमें भी, आइए इसको देख लेते हैं। आप सबों को पता है ओम का नियम भी एक आता है, ओम का नियम होता है। ओम के नियम में आपको पता है कि V बराबर क्या होता है, V बराबर I R होता है। और आपको यहाँ पे विभवांतर और धारा में संबंध बताना है, मतलब कि R निकालना है, तो क्या हम V बाई I लिख सकते हैं, V by I यानी कि R क्या है, एक प्रतिरोध नियतांक होता है, तो V by I, तो क्या आपको कहीं दिखाई दे रहा है, तो V by I एक नियतांक है, मतलब कि R बराबर एक क्या है, क्योंकि R एक प्रतिरोध नियतांक होता है, तो V by I, तो यहाँ पे right answer V by I हो जाएगा।
हम लोगों को इस क्वेश्चन देखने से पहले थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग पाँच मिनट का डिस्कस करेंगे और उसके बाद आगे की ओर बढ़ जाएंगे। मेरे भाई थोड़ा सा सुन सुन लेना सभी लोग, और जो दिए हैं वो भी, जो नहीं दिए थे एनटीपीसी वो भी। तो सभी लोगों को बता देते हैं कि जो एनटीपीसी था, क्या था, जो एनटीपीसी है कल आंसर की जारी हो चुका है। और यह क्या था, सीबीटी जो वन था, सीबीटी सीबीटी वन का आंसर की जारी हो चुका, मतलब कि जो सीबीटी वन में हम लोग एग्जाम दिए थे उसका आंसर की जारी हो गया था। सभी मेरे दोस्त जो कि सभी मेरे दोस्त क्या है जो कि एग्जाम दिए थे वे अपना आंसर की मिला लिए होंगे, आंसर की मिला लिए होंगे। और जिनका, क्योंकि आपको पता है कि कितना कितना आंसर आया है, तो देखिए जो यूट्यूब, क्योंकि आपका आंसर आने के मतलब कि आप मिलाते हैं तो मेरा 45 आया है, 60 आया है, 55 आया है, 50 आया है, ऐसे करके माने आता है। जिसका भी जितना आया है, किसी का 65 आया है, किसी का 70 आया है, किसी का 75 आया है, माने जो कुछ भी आया होगा। अब क्या होता है कि अब जब मेरा मिला लेने के बाद अब आप लोग कहाँ जाते हैं, देखिए कौन जाता है अधिकतर कटअप देखने के लिए। अब क्या होगा कि आप लोग यूट्यूब पे जाइएगा, क्या करिएगा, यूट्यूब पे जाइएगा और सर्च मारिएगा कि एनटीपीसी कटअप, क्या करिएगा, कटअप। तो वहाँ पे आपको बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, वहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे मिल जाएंगे जो कि आपके कटअप बताते हुए दिखाई देंगे। कुछ कुछ कटअप ऐसे भी दिखाएंगे, कहेंगे कि 40 नंबर वाले तैयार रहें, इनका हो सकता है, 20 नंबर वाला तैयार रहे, इनका होगा, 30 नंबर वाला का भी होगा, 50 नंबर वाला का भी होगा। भाई चुतिया बनाना बंद करेगा सभी लोग, क्योंकि हम लोगों को वास्तविकता में पता है कि कितना पे रिजल्ट होगा, क्योंकि आप सबों को भी पता है कि आप लोग क्या, कौन कोई कहता है कि 20 नंबर पे होगा, क्या 20 नंबर पे आपको लगता है कि हो जाएगा, 30 नंबर पे क्या लगता है कि हो जाएगा, 40 नंबर पे लगता है हो जाएगा। तो ये सारे के सारे आप यूट्यूब पर अनहरिया कटअप के सर्च मार करके यूट्यूब एनटीपीसी कटअप सर्च करके अनहरिया दिमाग को मत पगलाइए। आप ध्यान से सुनिए मेरा ओपिनियन क्या है, हाँ मेरा लगता क्या है, क्योंकि हमको, क्योंकि यूट्यूब पे उनको तो सिर्फ यही काम है कि क्या 40 नंबर को बता देता कि मेरा वीडियो 40 वाला देखे, 50 वाला को दिखाएं ताकि 50 वाला ज़्यादा ज़्यादा से लेकर है सब देखे, तो उनका व्यू है। लेकिन हम लोग को वास्तविक पता है कि एनटीपीसी ही एग्जाम सिर्फ नहीं है, हम लोगों का group d भी देना है। एक बात ध्यान रखिए कि अगर किसी भी बोर्ड में, अगर किसी भी बोर्ड में जाइएगा तो पैंसठ से कम पे, क्या पैंसठ से कम पे तो आपका रिजल्ट नहीं होगा, ये ध्यान रखिए। हमको लग, मेरा ये ओपिनियन है, बाकी आप सबों का अलग अलग ओपिनियन हो सकता है, कहिएगा कि मेरा आया है तो मेरा हो सकता है, ऐसा बात नहीं है। पैंसठ से मान लेते हैं कभी कहीं कहीं बोर्ड में 60 से जो पैंसठ के बीच जिनका है, मान लीजिए कि जो 60 से पैंसठ के बीच स्कोर रखे हैं, रॉ मार्क्स की बात हो रहा है, ठीक है, या रॉ मार्क्स में मान लीजिए कि 60 न रख करके, हाँ 60 मान लीजिए, 60 से जिनका 60 से 65 के बीच में, 60 से 65 के बीच में जिसका रॉ मार्क्स बन रहा है, ठीक है, उनका तो लगभग लगभग हमको लगता है कि उनका सीबीटी 2 के लिए हो जाएगा। लेकिन जिनका 50 से 60 के बीच में है, क्या है, जिनका 50 से 60 के बीच में रॉ स्कोर है, तो वे अभी 50-50 में हैं, हो सकता है उनका हो भी और हो सके उनका नहीं भी हो, क्योंकि हम लोग नॉर्मलाइजेशन पे कोई भरोसा नहीं कर सकते हैं कि नॉर्मलाइजेशन कितना देगा, 5 नंबर देगा या 10 नंबर देगा या नहीं देगा, कोई हम लोगों की नहीं है। लेकिन जिनका 50 से 60 के बीच में है, ये तो बीचों बीच में फंस चुके हैं, ये इनका तो कोई क्लियर नहीं हो पा रहा है कि किनका होगा किनका नहीं होगा। 60 से 65 वाले का आसार बनता है कि वे क्या करेंगे कि सीबीटी 2 में हो सके जाए, और 50 से 60 वाले के बीच में अभी दगदग बना हुआ है। मेरे भाई जो 50 से 60 के बीच वाला है, तुम लोग ध्यान से सुनो, अभी तुम्हारे पास अगला एग्जाम है group d. क्या है? Group D. इसको तुम जीव जान जोर लगा के ध्यान से पढ़ो। अगर 50 से 60 वाले का अगर सीबीटी में हो जाता है, सीबीटी 2 देने का मौका मिल जाएगा, तो तुम group d के लिए क्या पढ़ता है, साइंस पढ़ता ही है, मैथ पढ़ता ही है, ठीक है, साइंस पढ़ रहा है, मैथ पढ़ रहा है, रीजनिंग पढ़बे करता है, current affairs पढ़िए रहा है, जीके जीएस हो सके कि उसमें जीके क्या होता है थोड़ा सा अधिक जाएगा, मैथ का लेवल थोड़ा सा बढ़ा देगा, तो एकाएक ऐसा तो नहीं ना करेगा कि तुरंत आज दे देगा कि तुम्हारा रिजल्ट सीबीटी 2 का हुआ है कल एग्जाम करा लेगा, उसके लिए कुछ समय तो देगा। तो अभी तुम लोग फोकस के साथ group d पे लग जाओ, चाहे जिनका 50 से 60 वाला है तुम फोकस के साथ इस पे लग जाओ, group d पे तुम लग जाओ। अगर तुम्हारा सीबीटी 2 के लिए हो गया, सीबीटी 2 देने का मौका मिलता है मेरे भाई, तब उस पर लग जाना group d देने के बाद, अन्यथा आप लोग group d में लगे, फालतू के आप लोग समय बर्बाद न करें कटअप देख देख के कि मेरा होगा कि नहीं होगा, कि आधा घंटा उसका 5 मिनट वो देखें कि वो क्या बता रहा है वो क्या। तो जो 50 से 60 वाले बच्चे हैं, क्योंकि इस पीरियड में बच्चे अधिकतर क्या होते हैं, कटअप के ही दौर में रहते हैं और कटअप देखते रहते हैं मेरा कटअप होगा नहीं होगा। तो कोई यहाँ पे बोर्ड नहीं है कि वो बता देगा कि आपका होगा या नहीं होगा। अब बशर्ते आप इस कटअप के चलते आप group d भी ले लीजिएगा, क्योंकि आप group d भी नहीं पढ़ पाइएगा तो group d भी नहीं होगा, और इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा कि group d में, क्योंकि group d ही एक है जो कि 1 लाख वैकेंसी है और इसमें होने की आसार क्या है, 100% है। तो क्यों ना हम लोग मेहनत करें और इसमें एक सफलता पाएं। तो आप लोग टेंशन ना लें और क्लास को करते रहें। और group d मानिए कि जिनका 50 से 60 हो गया है, जिनका 50 से 60 के बीच में आ रहा है, तो उनको मान लीजिए कि अब आप टारगेट बनाइए कि मेरा group d में रिजल्ट हो जाए।
क्योंकि आपका एनटीपीसी अभी 50-50 में फंसे हुए हैं, तो आप 100% श्योरिटी के साथ लगिए कि आपका group d हो जाए, तभी आपका बात बन सकता है। क्योंकि group d वैकेंसी भी ज़्यादा है और थोड़ा सा मेहनत करिएगा तो आपका हो सकता है। तो आप समय को व्यतीत न करें, आप होप रखें, आशा बनाए रखें कि आपका होता है, हो जाएगा। तो group d आप लोग पढ़ते रहिए। चलिए इसका आंसर करेंगे कि कौन सा सही मिलान है। ठीक है, अफसोस करना बुरी बात है और अफसोस को छोड़ के पढ़ना आगे अच्छी बात है, तो अफसोस ना करें, पढ़ें। देखिए एल आपको बताना है कौन सा सही है। Alkyne L alkyne C N H two N minus two, alkene C N H two N और एल्केन का यहाँ तक दे दिया गया है, याद रखिएगा, थोड़ा सा नीचे आ गया है। तो एल्केन का यह है, एल्कीन का यह है, एल्काइन का यह है। आपको सही मिलान बताना है। एल्कीन का यानी कि देखिए ए ऑप्शन बी है, सी है और डी है। आप लोग आंसर करेंगे कि कौन सा सही है, जल्दी से बताएंगे कि कौन सा कथन सही है। तो हम हमेशा बताते हैं कि जो एल्केन होता है, क्या होता है, जो एल्केन होता है उसमें C N H two N plus two होता है, दम बात सही है। एल्कीन होता है तो C N H two N होता है, यह क्या है, C N H two N है, और यह क्या है, C N H two N minus two, ठीक है। तो एल्केन, एल्कीन और एल्काइन, यह बात क्या है, सत्य है, ठीक है। तो यह क्या होगा, ए आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। संतृप्त हाइड्रोकार्बन दो कार्बन परमाणु के बीच तेहरा बंध होता है, दो कार्बन परमाणु के बीच दोहरा बंध होता है, एकल बंध होता है या दो कार्बन के बीच आयनिक बंध होता है। आपको बताना है संतृप्त हाइड्रोकार्बन में क्या होता है। आंसर करेंगे कि संतृप्त हाइड्रोकार्बन में क्या होता है। तो आप लोगों को हमेशा बताते हैं कि संतृप्त हाइड्रोकार्बन में जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है, संतृप्त जो हाइड्रोकार्बन होता है, इसमें एक श्रेणी आता है एल्केन। क्या आता है, एल्केन। और आपको पता है कि जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है, कार्बन और कार्बन के बीच के जो अणु होता है वे एकल बॉन्ड होते हैं, याद रखिएगा। कितना कैसा बॉन्ड होता है, एकल बॉन्ड होता है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं कि देखिए एक होता है संतृप्त हाइड्रोकार्बन, क्या संतृप्त हाइड्रोकार्बन में जो हाइड्रोकार्बन होता है, जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है इसमें एक आता है एल्केन, क्या आता है, एल्केन, और एल्केन में डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड होता है। कैसा बॉन्ड होता है, तो सिंगल बॉन्ड होता है। जबकि असंतृप्त में दो आते हैं, एक आता है एल्कीन और दूसरा होता है एल्काइन। क्या आता है, एल्काइन। और एल्कीन में डबल बॉन्ड जबकि एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होता है, याद रखिएगा। एल्केन में सिंगल बॉन्ड या क्या है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, जबकि एल्कीन और एल्काइन असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। और एल्कीन में डबल बॉन्ड जबकि एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होता है। और आपसे पूछा था कि बताइए संतृप्त हाइड्रोकार्बन में तो क्या होता है, एकल बॉन्ड होता है, जबकि तेहरा बंध एल्काइन में जबकि एल्कीन में होता है डबल बॉन्ड, ठीक है।
और दो कार्बन के बीच जो आयनिक बंध बनता है तो यह नहीं है, ऐसा कोई बात नहीं है। अगला, सबसे तरल एल्कोहल कौन सा है? आपको बताना है कि सबसे तरल एल्कोहल है ब्यूटेनॉल, एथिल एल्कोहल, मेथेनॉल। बताइए कि सबसे तरल एल्कोहल कौन सा है। और मेरे भाई तो लोग क्लास को शेयर भी करते रहो और इसके साथ जुड़े रहो। इस क्लास के साथ यानी कि d_education के साथ जुड़ने का मतलब है d_education, d_education जो चैनल है, आप इसके साथ जुड़ते हैं तो बस आपका फायदा ये है कि आपका group d से, क्योंकि group d आपका सफल हो जाए, इससे जुड़े हुए काम आपको किया जा रहा है कि आपकी सफलता कैसे group d में एक सीट निश्चित हो सके। उसको लेकर हम क्या रहते हैं कि एक बार group d में क्या हो, जितने भी मेरे साथ जुड़ने वाले हैं सबका group d हो जाए। इसके लिए हम लोग स्पेशली फोकस के साथ group d का ध्यान भी दे रहे हैं। अब बाकी चैनल जो होंगे, देखिए बाकी चैनल जो होगा सी बी टी टू के लिए भी जाएंगे तो उनका तो रहेगा कि सी बी टी टू भी क्लियर करवाएं, सी बी टी वन भी क्लियर करवाएं, सी बी टी टू बहुत सारे एग्जामों के लिए। लेकिन हम लोग अभी फोकस के साथ जब तक group d नहीं हो जाता है, group d नहीं होता है, तब तक के लिए आपका group d के लिए चैनल होगा d_education. क्योंकि जब भी आप d_education के होम पेज पे जाइएगा तो वहाँ पे लिखा है group d, मतलब कि हम लोग group d के लिए तैयारी कर रहे हैं। एनटीपीसी के लिए जब group d बीत जाएगा तब लोग हम लोग क्या करेंगे, एनटीपीसी के लिए, सी बी टी टू के लिए भी हम लोग देखेंगे। तो क्योंकि हम सबको पता है कि जब यह बीतेगा तभी वो होगा, तो पहले group d है, group d में आपका एक सीट पक्की हो जाए, उसके बाद हम लोग आगे करेंगे। और आप लोगों के लिए एक कुछ और भी प्लान कर रहे हैं जिससे कि आपको बेनिफिट हो सके, तो इसका आंसर करेंगे। आप लोगों के लिए क्या कर रहे हैं ना, आप लोगों के लिए पीपीटी तैयार कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, पीपीटी यानी पीडीएफ तैयार कर चुके हैं, फिजिक्स का तैयार कर रहे हैं, उसके बाद केमिस्ट्री का तैयार करेंगे और उसके बाद बायो का तैयार करेंगे। और क्या करेंगे ना, चैप्टर बाय चैप्टर, क्या चैप्टर बाय चैप्टर, जैसे कि मात्रक से जितने भी क्वेश्चन बने हैं उसको लेकर आएंगे। मतलब कि रेलवे क्या जो पिछले साल 18 में और जो 19 में हुआ है, और group d का मतलब कि जो रेलवे का एग्जाम हुआ है, एनटीपीसी, group d, जेई, ये सारे के सारे जो एग्जाम हुए हैं उनमें मात्रक से कौन कौन क्वेश्चन बना है, कार्य से कौन क्वेश्चन बना है, ऊर्जा से कितना क्वेश्चन बना है, तो सबको टॉपिक बाय टॉपिक करके लेके आ रहे हैं। इससे आसानी क्या होगा थोड़ा सा समझ लीजिएगा मेरे भाई। उस पर काम कर रहे हैं, उसको बना रहे हैं और उसके बाद बताएंगे क्लास कब से लेके आ रहे हैं। तो देखिए क्या कर रहे हैं ना कि फिजिक्स का जो फिजिक्स है उसके लिए, फिजिक्स के लिए क्या करेंगे टॉपिक बाय टॉपिक, जैसे कि कार्य से कितने भी कितना क्वेश्चन बना है, जितना भी क्वेश्चन बना है उसको क्या कर लिए, इंक्लूड कर लिए हैं। ऊर्जा के कितने क्वेश्चन बने हैं उसको, शक्ति से जितने भी क्वेश्चन बने हैं उसको एक ठाई एकत्रित कर रहे हैं। फिर क्या मात्रक से, यानी कि मात्रक से कितने क्वेश्चन बने हैं, मापन से कितने क्वेश्चन बने हैं, ठीक है, और ऐसे ऐसे आएगा, जैसे कि बल से कितने क्वेश्चन बने हैं, दाब से कितने क्वेश्चन बने हैं, ये सारे के सारे टॉपिक बाय टॉपिक करके आपको एक लेके आ रहे हैं। उसमें जिसमें कि यही क्वेश्चन कार्य से जितने भी क्वेश्चन होंगे मिलेंगे, ऊर्जा के उसमें शक्ति का, मात्रक का, मापन का, बल का, दाब का, अलग अलग लेके। ऐसे क्या होगा ना कि आप कोई भी टॉपिक पढ़िए, क्या बुक से टॉपिक को पढ़िए और इसको क्या करिए, बुक से टॉपिक को पढ़िए, एक बार जब डालेंगे तब आपको इसको प्रैक्टिस कर लेना। जैसे कि आपका कार्य का डाल दिए हैं तो कार्य को आपको टॉपिक पढ़ लेना है, क्योंकि जिस दिन जिस चैप्टर का डालने वाले होंगे उस दिन आपको बता देंगे कि आपको इस चैप्टर का डाल, डाला जाएगा, पहले ही शो हो जाएगा, पहले ही आपको प्रीमियर के लिए शेड्यूल कर दिया जाएगा और बता दिया जाएगा कि कार्य का कल वीडियो आने वाला है, ऑब्जेक्टिव, शक्ति का कल ऑब्जेक्टिव आने वाला है, मापन का कल आने वाला है, बल का आने वाला है। तो इससे क्या होगा कि आप लोग बुक में भी पढ़ के और यहाँ पे प्रैक्टिस करते रहिए। जब भी लगे कि इस चीज़ से गलती हो रहा है फिर से जाइए उस सेक्शंस में कार्य का बस लगा लीजिए, कार्य का क्वेश्चंस को क्या करिए देख लीजिए। माने जैसे कि आपका कोई भी पढ़ा, जैसे ऊर्जा से क्वेश्चन आपका फंस रहा है, बस चैनल पे जाइए और ऊर्जा के चैप्टर से देख लीजिए कि ऊर्जा से कितने क्वेश्चन railway ने बनाया है, अभी लगातार जो बन रहा है, जो अभी पैटर्न हो रहा है सीबीटी पे, कैसे कैसे क्वेश्चंस बने हैं, कार्य से कैसे क्वेश्चन बने, उसको जाके आपको प्रैक्टिस करना है। तो उसको भी लेकर जल्दी आ रहे हैं मेरे भाई। बस आप लोगों के लिए कार्य कर रहे हैं जिससे कि आपकी सफलता group d में एक सीट पक्की हो जाए मेरे भाई। और मेरी सपना यही है कि हमसे जुड़े हुए जितने भी लोग हों उनका, क्योंकि हमको पता है कि सभी लोग एनटीपीसी में क्वालिफाई तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन मेरा आस है कि सभी लोग group d में पास हो जाएंगे। और इसीलिए हम हमेशा बोलते हैं कि मेरा आस है कि आप लोग क्या होइए, group d में सक्सेस हो जाइए। क्योंकि हम सोचते हैं कि मेरे साथ जितने भी लोग हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि मेरे दोस्त लोग group d में सफल हो जाएंगे। हम ये क्यों नहीं कर रहे हैं कि आप एनटीपीसी, क्योंकि हम जानते हैं कि एनटीपीसी में 2 या 3 एग्जाम है, कहीं ना कहीं उसमें हम लोग मात खा जाएंगे और सीट की संख्या भी कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन प्लस पॉइंट 1 लाख की अधिक सीट भी है group d में। उसके साथ साथ इसको हम लोग लगातार पढ़ते भी आ रहे हैं, इसका सिलेबस भी ठीक ठाक है, तो हम लोग इसको लेकर चल रहे हैं। इसीलिए तो भाई मेरे साथ तू भी मेहनत करो। और जो आपसे जुड़े हुए हैं मेरे भाई, एक बात समझना कि जो आपके साथ जुड़े हुए हैं, जो आपसे रिलेटेड हैं, जो आपके आसपास के लोग हैं, उनको बोलिए कि मेरे भाई तू भी जुड़, तू भी पढ़, ताकि तेरा भी group d में एक सीट पक्का हो जाए। क्योंकि एनटीपीसी हालांकि बढ़िया नौकरी तो है, लेकिन बेरोजगारी को ख़त्म करने के लिए group d भी कोई ख़राब नौकरी नहीं है। तो पहले group d में आप सक्सेस हो जाइए, उसके बाद जाइएगा एनटीपीसी में। जिनका तो हो जाएगा सीबीटी 2 के लिए तो पढ़बे करेंगे, जिनका सीबीटी 2 के लिए होगा वो तो पढ़ेंगे, जिनका group d के लिए सीबीटी नहीं होगा, group d ही एक आसार बचा है। तो मेरे भाई तू पढ़, क्योंकि तुम्हारे और जितने भी दोस्त हैं मेरे भाई, दिल सच बोल रहा है, उसको ज़रूर लेके आओ, उसको पकड़ के ले आओ कि तुम क्लास करने चलो, तुम 2 घंटा 9 से 11 मेरे साथ रहो।
दो घंटा नौ से ग्यारह इस सेशन के साथ जुड़ो और तुम क्या करो कि जब जुड़ोगे तो तुमको लगेगा कि हाँ साइंस और करंट पर मेरा पकड़ क्या हो गया है। तो हमने क्या किया कि 40 क्वेश्चन यानी 40 नंबर पक्का कर लिया है। 20 नंबर क्या है, 20 नंबर मैथ और 20 नंबर रीजनिंग है। तो क्या करेंगे, इसमें 30 नंबर पक्का कर लेंगे, 40 अब प्लस 30 70 मार लेंगे और हम लोगों का रिजल्ट हो जाएगा। तो जितने भी आपसे जुड़े लोग हैं उनको एक बार ज़रूर लेके आइए और क्लास को इंटरेस्टिंग बनाइए, क्योंकि उनका भी जैसे मेरा सपना है कि मेरे दोस्त हो जाएं, वैसे आपका भी सपना होना चाहिए कि आपके भी दोस्त हो जाएं, क्योंकि उनको भी लेके आइए, उनको पकड़ के लाइए कि भाई कहीं तुम्हारा फिर से ना गड़बड़ा जाए, क्योंकि जो चन्हाक बनेगा वो तो जाएगा मेरे भाई, क्योंकि ज़्यादा पढ़ने से नहीं, एग्ज़ाम रिलेटेड पढ़ने से होता है। पढ़ाई तो सब लोग पढ़ा रहे हैं, लेकिन किस एग्ज़ाम के लिए कौन सा चीज़ पढ़ना है ये सबसे महत्वपूर्ण होता है। कि ये जानना होता है कि किस एग्ज़ाम में कौन से क्वेश्चंस आएंगे और किसको लेकर पढ़ेंगे तो हम लोगों की फ़ायदा होगी। इस बातों को ध्यान में रखेंगे। आइए, आज बहुत ज़्यादा बकैती कर दिए हैं, क्लास को लेते हैं, क्योंकि यह जो क्लास आज क्या करेंगे ना, आज क्लास को आज अथु नहीं करा पाएंगे आप लोगों के लिए, तो पहले इसी को कर लेते हैं। सबसे सरल एल्कोहल कौन है, आपको बताना है कि सबसे सरल एल्कोहल कौन है, तो इसका आंसर करेंगे। हम नहीं देख पाए हैं कि कौन से लोग किसका आंसर क्या दिए हैं, तो एक बार जल्दी से सभी लोग इसका आंसर करेंगे। सरल एल्कोहल कौन है, आज बहुत बकैती कर दी, जल्दी से बताइए सबसे सरल एल्कोहल कौन सा होता है। सबसे सरल एल्कोहल पहचानने का नियम है ना कि सर किसमें कार्बन के अणु कम है, किसमें कार्बन के जो अणु होते हैं कम है, इस आधार पे आप पहचानिए कि कौन सरल यौगिक है। आपको हमेशा बताते हैं ना कि मीथ, ईथ और प्रोप होता है सर, ब्यूट, पेंटा, हेक्सा, ऑक्टा ऐसे चलता है। अब एल्कोहल है तो उसमें नॉल तो लगेगा, ऑल लगता है, जैसे कि ऑल लगेगा तो ब्यूटेनॉल। एथिल एल्कोहल, देखिए दो तरह को एल्कोहल को आपको बताए थे उस दिन प्रतीक चिन्ह जो OH होता है, दो नाम होता है, एक होता है साधारण नाम और दूसरा होता है मेरे भाई IUPAC नाम जो होता है, माने IUPAC जो नाम होता है वे। तो जो IUPAC नाम होता है उसमें ऑल लगा दिखाई देगा, जैसे कि मिथेनॉल दिखाई दे रहा है, ब्यूटेनॉल दिखाई दे रहा है, ठीक है। उसी प्रकार जैसे एल्कोहल लगा हुआ दिखाई देगा, जैसे कि ethyl alcohol, butyl alcohol, propyl alcohol, methyl alcohol, alcohol लग जाए यह क्या है, साधारण नाम है। जबकि ऑल लग जाए जैसे कि ब्यूटेनॉल, मिथेनॉल, ये सारे के सारे जब लग जाते हैं तो यह क्या होता है, IUPAC नाम है। और सबसे सरल मीथ होता है, इसलिए कहेंगे कि जो मिथेनॉल होता है वे क्या होंगे, सबसे सरल एल्कोहल हैं। तो मिथेनॉल क्या है, सबसे सरल एल्कोहल होता है। तो मीथेनॉल का सूत्र क्या कहेंगे, तो आपको पता ही होता है कि C H three O H क्या होगा, यह मीथेनॉल का सूत्र होता है। तो मीथेनॉल सबसे मीथेनॉल सबसे सरल कैसे है, तो कार्बन के अणु गिनिए, किसमें कार्बन, क्योंकि मीथेन में एक, मिथ में एक, इथ में दो, प्रोप में तीन, ऐसे चलता है ना। तो सबसे सरल कौन, ए, तो मिथ, तो मिथेनॉल जो है सबसे सरल होता है, याद रखिएगा। इसको बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा, तो जल्दी से इसका आंसर करो कि वनस्पति तेल के हाइड्रोजनीकरण के उत्प्रेरक के रूप में किस कैटेलिस्ट का, यानी किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है, हीलियम का, लेड का, निकल का, हाइड्रोजन का। आपको बताना है कि उत्प्रेरक के रूप में जब हाइड्रोजनीकरण की क्रिया अपनाई जाती है तो उसमें किसका प्रयोग किया जाता है। तो फटाफट से मेरे भाई सभी आंसर करेंगे इसका, क्योंकि आज ज़्यादा ही क्लास को बका बक बक बोला गया है, यानी कि ज़्यादा ही आज बात हो गया है। चलिए कोई बात नहीं, बात हर रोज़ नहीं होता क्योंकि कल का मेरे भाइयों का आया है इसीलिए। चलिए, वनस्पति तेल के हाइड्रोजनिक उत्प्रेरक या कैटलिस्ट के रूप में प्रयोग किया जाता है, उसमें निकेल का प्रयोग किया जाता है, याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। पदार्थ के विभाजन के विचार कभी आएंगे तो बता देंगे किसके लिए कौन कौन से उत्प्रेरक का प्रयोग किया जाता है, तो कभी बता देंगे। पदार्थ के विभाजन के विचार में लंबे समय से माना जाता है, यानी बताना है कि जो पदार्थ पदार्थ का विचार है यह किसके लंबे समय से माना जाता है, रूस के, भारत का, चीन का या यूनान का। ये तो रिपीटिंग क्वेश्चन है, सभी लोग बताएंगे कि पदार्थ के विभाजन कि पदार्थ के विभाजन के विचार को लंबे समय तक माना जाता है, तो ये किससे माना जाता है, भारत से माना जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्योंकि कार्बन के चतुर्संयोजक होने के कारण उसके स्वसंयोजक बंधन बनने के कारण को दर्शाता है, क्योंकि कार्बन चतुर्संयोजक होने के कारण उसके सहसंयोजक बंध बनने के कारण को दर्शाता है। हाइड्रोजन अपरूपता, एक सहसंयोजक बंधन या श्रृंखला, ये भी रिपीटिंग क्वेश्चन है, बताइए कि क्या कहलाता है। तो जल्दी से बताइए कि क्या कहलाता है, क्योंकि यह आप सबों को बता चुके हैं, तो जल्दी से बताएंगे कि क्या कहलाता है। और आप लोगों के लिए भाई सच बता रहे हैं ना कि group d वालों के लिए सच बता रहे हैं कि यह सबसे बेहतरीन होगा। जो d_education का जो यूट्यूब चैनल होगा साइंस और करंट के लिए, हम लोग जिस दिन आप एग्जाम देकर आइएगा उस दिन बोलिएगा कि हाँ आपको साइंस कैसा लगा था। तो चलिए, इसका तो सबको पता है कि श्रृंखलन का गुण होता है, क्या होता है, श्रृंखलन का गुण होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसको बताइए, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा, कौन सा कथन सही या गलत है आपको बताना है। यहाँ पे आपको स्टेटमेंट ए में दे दिया है कि एक अम्ल जो पूरी तरह से आयनों से आयनित हो जाता है वह एच आयन की बड़ी मात्रा में उत्पादित उत्पादन करता है। उदाहरण के लिए H C L, H two S O four और एच एन ओ थ्री, ठीक है। अगला, एक अम्ल जो आंशिक रूप से जल आयनित करता है ठीक है, आयनित करता है एच आयन कम मात्रा में। बैटरी भी लो हो रहा है, क्लास को जल्दी ही खत्म करना पड़ेगा मेरे भाई। तो एक क्लास जो आंशिक रूप से जल में आयनित हो जाता है एच आयन की कम मात्रा में उत्पादित करता है। उदाहरण के लिए C H C double O H, H two C O three और एच टू एस ओ थ्री। केवल एक सही, केवल बी सही है कि ए और बी दोनों सही है, या ए और बी दोनों गलत है, या केवल एक सही है। आपको बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो फटाफट से इसका आंसर करेगा मेरे भाई साहब। आज क्लास को थोड़ा सा जल्दी ही समाप्त कर देंगे साइंस में ही, क्योंकि बैटरी लो है मेरे भाई और आए हैं थोड़ा लेट से ही, दूसरे तरफ से आए हैं और बैट चार्ज नहीं हो पाया था, तो आज थोड़ा सा दिक्कत हो गया। क्लास को जल्दी जल्दी से बनाए हैं, पीपीटी नहीं होने के कारण से। तो चलिए, आपसे सही बात है कि जो अम्ल में पूरी तरह से आयनित हो जाता है वह H प्लस आयन बड़ी मात्रा में उत्पादित करता है, यह दम बात सही है। और इसमें H C L, H two S O four यहाँ पे है, H two S O four, H N O three, सही बात है। ये सारे के सारे एच सी एल हुआ, एच टू एस ओ फोर हुआ, एच एन ओ थ्री हुआ, ये सारे के सारे प्रबल अम्ल हैं जिसमें कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता सबसे अधिक होती है, एच प्लस आयन जो है सबसे अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। जो अम्ल आंशिक रूप से होता है वे एच प्लस आयन कम मात्रा में उत्पादित करता है। उदाहरण के लिए C H C double O H, H two C O three और एच टू एस ओ थ्री, ये सारे के सारे क्या हैं आपके आयंस हैं, दोनों के दोनों बात सत्य है। यह क्या है, वीक एसिड है। सी एच जो होता है C H two C double O H, H two C O three और एच टू एस ओ थ्री, यह क्या है, वीक एसिड में आते हैं। आपको कभी कभी पूछता है कि वीक एसिड में कौन आते हैं, तो ये सब वीक एसिड है, जबकि यह क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड्स है। तो ए और बी दोनों के दोनों सत्य हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बता रहा, पूछ रहा है कि किसी के सतत वृद्धि के कारण किसी समूह में परमाणु त्रिज्या में वृद्धि होता है। आपको बताना है कि किसके सतत वृद्धि होगा, मतलब कि क्या वृद्धि होगा, तो उसके परमाणु त्रिज्या में वृद्धि होगा, केंद्र होगा, इलेक्ट्रॉन सेल के, न्यूट्रॉन सेल के या प्रोटॉन के सेल के, यानी कि किसके वृद्धि होने के कारण उसकी जो त्रिज्या होती है वृद्धि होती है। तो इसका आंसर करेंगे कि किसके वृद्धि से होता है। तो जो फिजिक्स के लिए बोल रहे हैं, जो फिजिक्स का है, ठीक है, और फिजिक्स के टोटल लगभग लगभग बता दें तो 1300 या 1400 1500 क्वेश्चंस होगा जो कि आपके group d पूछे हैं। group d, railway, एनटीपीसी जो कि फिलहाल में हुआ है, जो कि 2018-19 में जो सीबीटी पैटर्न पे जो हुआ है उसके मूडों को लेकर देखा जाए तो करीब 1600 होगा जो कि फिजिक्स के होंगे।
और वह टॉपिक बाय टॉपिक होगा। क्या होगा, हम लोग ऐसे तो इसको प्रैक्टिस करेंगे ही करेंगे, उसको टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करते चलेंगे। इससे क्या होगा ना भाई, तुम्हारा टॉपिक्स पे भी पकड़ बनता चला जाएगा। इस पे प्रैक्टिस करेंगे, उसमें टॉपिक्स पे पकड़ चलते जाएंगे। और तुम लोगों का काम यह होगा कि जिसको पढ़ लिया, ऐसा मत करना कि जैसे तुम कार्य चैप्टर को एक बार देख लिया है तो फिर कभी तुमको कार्य देखने का मौका न मिले। ऐसा मत करना कि एक बार देख लिए तो कहेगा सब याद हो गया, ऐसा नहीं करना है। जो कार्य के लिए जो वीडियो बनाएंगे, अगर मानते हैं उसमें 80 क्वेश्चंस होगा, तो जब भी तुम्हारा कार्य से, जैसे तुम सेट बनाने जाएगा, एक सेकंड भाई, आज थोड़ा सा बात करने का मन कर रहा है क्योंकि हमको हमको आपकी सफलता को सुनिश्चित करने के लिए जब हम इतना मेहनत करते हैं तो आपको भी चाहते हैं कि आप भी मेहनत करिए, ताकि हम दोनों को मिलकर आपकी सफलता सुनिश्चित हो सके। जब मेहनत हम करते हैं तो आपको भी मेहनत करने के लिए कहेंगे कि आप भी मेहनत करें, क्योंकि मेरे मेहनत से कुछ नहीं होगा। सिर्फ हम अकेले मेहनत करेंगे, मेहनत करते रह जाएंगे तो कुछ नहीं होगा। हम मेहनत करें प्लस आप मेहनत करें तब तो आपकी सफलता होगी और मेरी सपना भी पूरी हो जाएगी। मेरा सपना पूरा होगा और आपकी भी सपना और आपकी माता पिता की जो जुड़ी सपनाएं हैं आपको पूरी हो सकती है। तो मेरे भाई थोड़ा सा आज बात करने का मन कर रहा है क्योंकि हम जान रहे हैं, सोच रहे हैं कि आपको बात करें जिससे कि आपको फ़ायदा हो, अन्यथा आपको पता है कि हम लोग क्लास में बात नहीं करते हैं क्योंकि हम लोग टॉपिक बाय टॉपिक्स पे ही कवर करते रहते हैं। आज करंट नहीं होगा, हम लोग साइंस पे ही आज रुक जाएंगे, भले ही आज साइंस तक ही करा पाएंगे। कल से जो आएंगे रेगुलर आएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, कल से फिर नई एनर्जी के साथ और नई ऊर्जा के साथ जुड़ेंगे। तो आज थोड़ा सा टेंशन मत लेना मेरे भाई और टीके रहो। आज जो टीका रहेगा उसको तो फायदा होगा ही। सुनो मेरे भाई, जो बना रहे हैं ना, जो 1600 का फिजिक्स बनाएंगे और केमिस्ट्री भी बना रहे हैं, इस पे काम कर रहे हैं भाई। इसके लिए पीपीटी और पीडीएफ बना चुके हैं, बना रहे हैं धीरे धीरे बनाएंगे तो बता देंगे, जैसे ही आपका बना देंगे ना तो आपको लॉन्च भी कर देंगे और दे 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 भी देंगे, बना देंगे तो बता देंगे कि कब से क्लास आ रहा है। देखिए जैसे कि मान लीजिए ना कि भाई मेरे क्या करना कि तुम तो सेट एक रोज बनाता है, क्या करता है, सेट एक रोज बनाएगा। सेट जो बनाता है तो मान लो कि हम कार्य चैप्टर का जितने भी क्वेश्चंस रेलवे से बना, मानते हैं तुम क्या बनाया है तो group d का सेट बना रहा है, क्योंकि अभी group d का मेरा एग्जाम है, group d का तू सेट प्रैक्टिस कर रहा है, ठीक है। जो previous year का क्वेश्चंस जो लेकर क्वेश्चंस बैंक है तुम बना रहा था, ठीक है। उसमें तुम्हारा क्या हुआ, कार्य से जो जुड़ा क्वेश्चन है एक गलत हो रहा है, क्योंकि अपना एनालिसिस भी करेगा कि जो साइंस चैप्टर में मेरा कार्य से यह पहला क्वेश्चन जो है यह क्वेश्चन गलत हो गया है। अब तुम क्या करोगे कि जो कार्य चैप्टर है, कार्य चैप्टर क्योंकि फिजिक्स में जाएगा तो वहां पे टॉपिक बाय टॉपिक करके लिखे रहेंगे कि यह क्या है, कार्य का वीडियो है, यह ऊर्जा का वीडियो है, यह शक्ति का वीडियो है। ये सारे के सारे जो होंगे ना आपके थियोरेटिकल नहीं होंगे, ये सारे के सारे आपके group d में जो सीबीटी में हुआ है, जैसे कि 2018 में जो क्वेश्चन पूछा है railway जैसे कि group d पूछा है, एनटीपीसी पूछा है, जेई पूछा है, जो कि पीछे एग्जाम हुआ है, जो सीबीटी में हुआ है, तो वैसे सारे के सारे जो कार्य से चैप्टर को निकालेगा तू और कार्य के चैप्टर को क्या करता चला जाएगा, इसी प्रकार से एमसीक्यू सेशन रखे रहेंगे, उसको देखता चला जाएगा, बनाता चला जाएगा, देखता चला जाएगा, बनाता चला जाएगा। उस दिन क्या हुआ कि तुम्हारा कार्य चैप्टर फिर खत्म हो गया। अगले दिन तुम्हारा मान लीजिए कि ऊर्जा, पहले तो सबको देखना है, जैसे कि जिस दिन कार्य का वीडियो डालेंगे, जिस दिन कार्य का वीडियो डालेंगे उस दिन तो कार्य को तो तुमको देखना ही देखना है। जिस दिन तुमको सेट बनाते समय कार्य का क्वेश्चन गलत हो गया है, उस दिन फिर से तुमको कार्य का वीडियो देखना है कि मेरा क्वेश्चन क्यों गलत हो रहा है, क्योंकि एक बार देखने से और एक बार पढ़ने से कोई भी चीज़ आपको याद नहीं होता है। पढ़ाई का चीज़ होता है प्रैक्टिस। प्रैक्टिस कब करना होता है, तो कोई भी चीज़ को, एक पढ़े हुए चीज़ को आपको तीन से चार बार पढ़ना होता है। एक पढ़े हुए चीज़ को तीन से चार बार पढ़िएगा तब तो वो अपना है, अन्यथा आप एक बार किसी चीज़ को पढ़ लिए हैं और सोचिएगा कि वो आपका हो गया तो नहीं होगा, क्योंकि एक बार पढ़िएगा तो हंड्रेड परसेंट में से आपको थर्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट होगा। दूसरे बार पढ़िएगा तो थर्टी परसेंट प्लस थर्टी परसेंट और हो सकता है, सिक्सटी परसेंट होगा। तीसरा बार पढ़िएगा तो सत्तर परसेंट तक, चौथा बार उसको फिर से पढ़िएगा, क्या ऐसा नहीं कि आज पढ़ लिए फिर कल पढ़ लिए, नहीं, जब तुम्हारा वो क्वेश्चन गलत होगा ना तो तुम्हारा माइंड एक्टिव हो जाता है। जैसे कि कार्य से तुम्हारा जब क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ऊर्जा से क्वेश्चन गलत होगा, तो जब इसको लेकर पढ़ेगा कि हाँ ऊर्जा से क्वेश्चन गलत हो गया है, एक बार ऊर्जा पढ़े थे फिर भी गलत हो गया है, तो क्या करेगा कि जब ऊर्जा का फिर से देखेगा तो तुम्हारा माइंड देखने के लिए एक्टिव हो जाता है। जिस चीज़ को तुम गलत कर दिए हो उसको पढ़ोगे ना तो तुम्हारा माइंड ज़्यादा उसको एक्सेप्ट करता है, उसको याद रखता है, उसके अलावा जो कि बढ़ियारी पढ़ते हैं। तो एक बार जो वीडियो डालेंगे कार्य का, तो कार्य के पढ़ेगा तो उस समय तो पढ़ना ही पढ़ना है, उसको सबको पढ़ना है। या मेरा मान लो कि यह क्या है, यह मेरा क्या है, आप लोगों के प्रति प्यार से बोलें कि तुम लोगों का एक ऑर्डर है, प्यार से बोल रहे हैं, ऐसा आदेश नहीं दे रहे, मान ले कि आदेश ही की तरफ बोल रहे हैं, लेकिन प्यार से बोल रहे हैं, तुम पे थोप नहीं रहे। हो सके कि भाई तुम क्या हो सके कि तुम तेज होगे तो तेज हो तो कोई बात नहीं है। जो मेरे भोदे बच्चे हैं, जो मेरे भोदे दोस्त हैं, जो कि लगता है कि भाई मेरा गलत हो रहा है साइंस में, मेरा बढ़िया स्कोर कर पाएँ, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि जो बना रहे हैं उसको तो पढ़ना ही होगा। एक बार से काम नहीं चलेगा, उसको दो से तीन बार जरूर पढ़ना मेरे भाई, ताकि तुम्हारा सुनिश्चित हो सके। तो चलिए इसको देख लेते हैं। कहिएगा कि आज तो बकैती ज़्यादा ही हो रहा है कुछ, चलो कोई बात नहीं, हमको भी लगा कि आज बकैती नहीं बताना है, क्योंकि मेरे दोस्त लोग सफल हो पाएँ, क्योंकि हम अब अपने दोस्तों को असफल होना होते देखना नहीं चाह रहे हैं कि वो मेरे चल क्या हो कि किसी भी कारण से वे असफल हो जाएं। असफलता नहीं सोच रहे हैं कि इस बार group d न छूटे, बाकी कुछ भी हो जाए, लेकिन इस बार group d में एक सीट पक्की हो जाए मेरे साथ जुड़े दोस्तों के साथ और उनसे जुड़े जो दोस्त होंगे। आइए इसको बताते हैं।
कि किसके सतत वृद्धि के कारण समूह की परमाणु त्रिज्या बढ़ती है। तो आपको बताते हैं ना कि परमाणु त्रिज्या क्या होता है, नाभिक से लेके अंतिम इलेक्ट्रॉन के लिए जो कक्षा होती है, अंतिम इलेक्ट्रॉन में उपस्थित जो कक्षा होता है, मतलब कि अंतिम इलेक्ट्रॉन के लिए जो कक्षक, जैसे कक्षक के लिए जो त्रिज्या होती है वही त्रिज्या होती है, नाभिक से लेके जो यहाँ तक है वह त्रिज्या, और कक्षक में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या ही जो कक्षा होता है यानी जो सेल होता है उसमें इलेक्ट्रॉन की संख्या ही क्या करता है, उसको वृद्धि करता है। क्योंकि इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती जाएगी, जब इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती जाएगी तो कक्षकों की संख्या क्या होता जाएगा, बड़ा होता चला जाता है। जब बड़ा होता चला जाएगा कक्षकों की संख्या तो त्रिज्या भी बढ़ती चली जाएगी, तो इलेक्ट्रॉन सेल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षारीय पार्थिव धातु नहीं है? आपको बताना है कि कौन सी धातु नहीं है, तो आपको हमेशा बताते हैं, आपको बताना क्षारीय पार्थिव धातु नहीं है। पहला बताते हैं कि पहला जो वर्ग है वे होता है कैसा, अल्कलिक मेटल यानी कि क्षारीय धातु होता है। पहला जो वर्ग होता है वे होता है क्षारीय धातु, और दूसरा जो धातु होता है उसको हम बोलते हैं क्षारीय मृदा धातु। क्षारीय मृदा धातु को ही क्षारीय पार्थिव धातु के नाम से भी जाना जाता है। जबकि क्षारीय धातु यहाँ पे क्षारीय खाली धातु कहता, जैसे अल्कली मेटल और अल्कली अर्थ मेटल होता है, तो पहले वर्ग में जो तत्व होते हैं वे सारे के सारे आपके क्षारीय धातु होते हैं। और यह कैसे होता है, तो क्या है, हे, ठीक ना, हेलीना के रब से जो फरियाद होता है, ये सारे के सारे क्या है आपके पहले में, यानी hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ये सारे के सारे क्या हैं आपके क्षारीय धातु हैं। जबकि बेटा क्या, बेटा मांगे कार, स्कूटर और बाप राजी, ऐसे कुछ का क्या आता है, तो ये सारे के सारे क्षारीय मृदा धातु हैं। तो देखिए आपको क्या दूसरा वर्ग में कोई दिखाई दे रहा है, मैग्नीशियम, ठीक ना। आपसे पूछा कौन सा क्षारीय पार्थिव नहीं है, मतलब तीन तो क्षारीय पार्थिव होंगे और एक नहीं होंगे। तो देखिए यह सोडियम आपको क्षारीय धातु है, कैसा है, क्षारीय धातु है, जबकि यह क्षारीय पार्थिव धातु नहीं है। मतलब कि सोडियम जो होगा वे क्या होंगे, क्षारीय पार्थिव नहीं है, यह क्या है, क्षारीय धातु है। बाकी बेरियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम सब सारे के सारे क्या हैं, क्षारीय मृदा धातु या क्षारीय पार्थिव धातु हैं। सोडियम जबकि क्षारीय धातु है, ये सारे के सारे आपको पता होता है। अगला, अधिकांश सरीसृप, यानी कि अधिकांश सरीसृप मतलब कि रेपिटिलिया, अधिकांश जो सरीसृप में होता है कैसा, चार कोष्ठीय, तीन कोष्ठीय, अपूर्ण तीन कोष्ठीय या द्विकक्षीय, बताइए कैसा होता है। अधिकांश जो सरीसृप होते हैं, अधिकांश जो, जो रेपिटिलिया होते हैं उसमें कैसा हृदय पाया जाता है, तो बताइए मेरे भाई कैसे पाए जाते हैं। तो सभी लोग आंसर करेंगे मेरे भाई सब।
पढ़ना ही आपका कर्तव्य है, पढ़ना ही आपका कर्तव्य है और पढ़िए, नहीं पढ़िएगा तो कुछ नहीं होने वाला है। चलिए, चार कक्षीय हृदय किसमें होता है? तो आप सबको पता है पक्षी वर्ग, जिसे ही एविज वर्ग कहा जाता है, और दूसरा होता है स्तनधारी वर्ग, जिसे मेमेलिया वर्ग कहा जाता है। इसमें कितने होते हैं? चार कोष्ठीय होता है। तीन कोष्ठीय हृदय जो होता है सरीसृप में और रेप्टिलिया में होता है। जो सरीसृप होता है इसी को रेप्टिलिया कहा जाता है, और उभयचर का उभयचर जिसे एम्फीबियन कहा जाता है। अधिकांश सरीसृप में, क्योंकि एक रेप्टिलिया का ही एक वर्ग होता है जो कि होता है क्या? मगरमच्छ। जो मगरमच्छ होता है यह रेप्टिलिया की ही प्रजाति है, इसमें चार होता है अपवाद में। अपवाद में यह रेप्टिलिया जंतु है, यानी रेप्टिलिया वर्ग का है, लेकिन इसका हृदय चारकोष्ठीय होता है, अपवाद में है मगरमच्छ। लेकिन जितने भी तीन कक्षीय हृदय के होते हैं वे रेप्टिलिया होते हैं। अपूर्ण तीन कक्षीय कोई बात नहीं है। द्विकक्षीय किसमें होता है? तो यह मत्स्य में होता है। मत्स्य को ही हम क्या बोलते हैं? पीसीज वर्ग। क्या बोलते हैं? पीसीज वर्ग कहते हैं, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर, अग्नाशयी रस में मौजूद एंजाइम एमिनो एसिड में परिवर्तित होता है। मतलब कि जो अग्नाशयी रस में जो मौजूद एंजाइम एमिनो एसिड में परिवर्तित होता है, ट्रिप्सिन में, एमाइलेज में, पेप्सिन में या लाइपेज में। बताना है कि जो अग्नाशयी रस है किसमें मौजूद एंजाइम से, मतलब कि अग्नाशयी रस में मौजूद एंजाइम जो एमिनो एसिड को परिवर्तित करता है, जो एमिनो एसिड है एमिनो एसिड को तोड़ने में कौन मदद करता है। उस दिन ही बताए थे आपको, यह क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको बताए थे कि जो पेप्सिन है, यह क्या है? पेप्सिन है। जो पेप्सिन होता है भोजन में उपस्थित प्रोटीन को, किसमें? भोजन में उपस्थित प्रोटीन को पेप्टोन और पॉलीपेप्टाइड में बदलता है। पेप्टोन और पॉलीपेप्टाइड में बदलता है। और पेप्टोन और पॉलीपेप्टाइड को क्या करता है? जो ट्रिप्सिन होता है, ठीक ना, जो पेप्टोन और जो पॉलीपेप्टाइड है इसको जो पेप्टोन को क्या करता है, जो ट्रिप्सिन होता है यह एमिनो एसिड में बदलता है। किसमें बदलता है? एमिनो एसिड में बदलता है। तो याद रखिएगा कि ट्रिप्सिन जो होता है, जो कि अग्नाशयी रस है, यह क्या करता है कि जो पेप्टोन होता है और पॉलीपेप्टाइड जो होता है उसको एमिनो एसिड में बदलता कौन है? तो ट्रिप्सिन बदलता है। जबकि प्रोटीन को पेप्टोन और पॉलीपेप्टाइड में कौन बदलता है? तो पेप्सिन बदलता है। ठीक है, लाइपेज क्या करता है? यह वासा को एमिली, वासा को तोड़ता है। किसको तोड़ता है? वासा को तोड़ता है, ये भी याद रखिएगा।
ठीक है, तो ये सारे के सारे आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वह विकल्प चुने जो संवहनीय तंत्र के संदर्भ में सत्य नहीं है। यह शरीर के वजन का लगभग सात से आठ परसेंट रक्त ऊंच दाब पर झटके के साथ तेजी से उनमें बहते हैं। रक्त सामान्यतः जीवन धारा की कहा जाता है, कहा जाता है कि मानव हृदय का आकार बंद मुट्ठी की जितनी है। आपको बताना है कौन सा सत्य नहीं है, ये बताना है। ये आपके थे ऑप्शन बी, ठीक ना, या जो रक्त उच्च दाब पर झटके से तेजी से बहता है, यहाँ ऑप्शन बी है। और ऑप्शन ए है कि यह शरीर के वजन का लगभग सात से आठ परसेंट होता है, पहला ऑप्शन। ऑप्शन बी में है रक्त उच्च दाब पर झटके और तेजी से उनका बहता है। सी ऑप्शन में है सामान्यतः जीवन की धारा है, और यह सारे के सारे बताना है। कहा जाता है कि मानव हृदय की बंद मुट्ठी की जितना होता है, सही बात है। तो बताइए कि कौन सा सही नहीं है। तो जो ऑप्शन बी होगा यह सत्य नहीं है, बाकी के बाकी क्या है, सत्य है। अगले क्वेश्चन की ओर। आज थोड़ा सा क्लास को जल्दी ही खत्म करेंगे क्योंकि लाइट नहीं होने के कारण से चार्ज नहीं है, जिससे कि क्लास अच्छा सा रिकॉर्ड नहीं हो पाया है। तो इसको देखते हुए आज क्लास नहीं हो पाएगा अच्छी से, तो आज साइंस ही करेंगे, करंट नहीं हो पाएगा। चलिए, तो निम्नलिखित में से कौन सा पुरुष के प्रजनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है? अंडकोश, वृषण, अंडाशय या शुक्रवाहिका। आपको बताना है कौन से मानव के पुरुष के प्रजनन हिस्सा का हिस्सा नहीं है। अंडकोश, वृषण, तो सबको पता है, बताइए। तो जो अंडाशय होता है, जो अंडाशय जिसे ओवरी कहा जाता है, यह मादा का प्रजनन अंग है, जबकि अंडकोश, वृषण और शुक्रवाहिका पुरुष के भाग होते हैं। अगले, चारकोष्ठीय हृदय युक्त गर्म रक्त प्रणाली वाले प्राणी कौन है? सरीसृप होता है, मछली होती है, स्तनधारी होती है या उभयचर होते हैं। आपको बताना है कि कौन होते हैं, बताइए गर्म रक्त वाले कौन होते हैं। तो याद रखिएगा कि दो प्रकार के, एक गर्म रक्त रक्त वाले होते हैं और एक होते हैं सिक्त रक्तीय प्राणी। कैसे होते हैं? शीत रक्तीय प्राणी। तो याद रखिएगा कि जो गर्म रक्त वाले होते हैं उनका हृदय जो होता है वे चार कोष्ठीय होता है। जितने भी गर्म रक्त प्रणाली प्राणी वाले होते हैं उनका लगभग हृदय चार कोष्ठीय होते हैं, जिनमें दो कोष्ठ और तीन कोष्ठीय हृदय पाए जाते हैं। यह क्या होते हैं? शीत रक्तीय प्राणी होते हैं। अब आप आंसर कर सकते हैं कि जिसमें चार कोष्ठक हृदय होगा वे गर्म रक्त प्राणी होंगे, जिसमें दो और तीन कोष्ठक होगा वे शीत रक्तीय प्राणी होते हैं। तो भाई अभी बताए हैं सरीसृप या रेपिटिलिया और मछली, सरीसृप और रेपिटिलिया में तीन, मछली में दो और उभयचर में तीन। तो देखिए तीन वाला है, यह है दो वाला है, यह है तीन वाला, चार वाला स्तनधारी है ना, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? स्तनधारी हो जाएगा। तो बाईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्तनधारी हो जाएगा। तो याद रखिएगा कि जिसमें तीन कोष्ठक पाया जाएगा, जिसमें तीन कोष्ठक होगा और दो कोष्ठक होगा, वे शीत रक्तीय प्राणी होंगे, कोल्ड ब्लडेड होते हैं और जिनमें चार कोष्ठीय हृदय पाए जाते हैं उसको वार्म ब्लडेड या गर्म रक्त प्राणी के जंतु कहे जाते हैं। ये भी बात याद रखिएगा। तो आपसे पूछा कि कौन है, तो याद रखिएगा जो स्तनधारी और जो पक्षी वर्ग होते हैं, स्तनधारी जिसे ममेलिया और पक्षी को जो एबीज होते हैं वे सारे के सारे होते हैं। अगला, पौधे और तने के छल्लों के रूप में पाई जाने वाली आकृति जो वृद्धि में सहायक होती है, निम्न में से कौन से ऊतक पाए जाते हैं? आपको बताना है कि पौधे के तने में जो छल्ले के रूप में होता है, देखते हैं ना छल्ला के रूप में पाए जाने वाले आकृति और उनकी वृद्धि में सहायक होता है, उन्हें कौन से ऊतक पाए जाते हैं? Lateral meristematic tissue, cambium, apical meristematic tissue या वर्टिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। आपको बताना है कि जो तने के छल्ले में वृद्धि करते हैं, आकृति में उनके वृद्धि में सहायक होते हैं, कौन होते हैं? आप इसका आंसर करेंगे, सभी लोग करिए, इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताएंगे, क्योंकि जब भी हम बताते हैं आपको बताते हैं उत्तक, जब भी पढ़ाते हैं पादप उत्तक तो बताते हैं कि पादप उत्तक को दो भागों में बांटा जाता है विभाजन के आधार पर। पहला होता है विभाज्य ऊतक, क्या होता है? विभाज्य ऊतक। विभाज्य ऊतक को ही मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कहा जाता है। क्या कहते हैं? मेरिस्टेमेटिक ऊतक कहा जाता है। और मेरिस्टेमेटिक ऊतक जो होता है इसको तीन भागों में बांटा जाता है। पहला होता है एपिकल, दूसरा होता है लेटरल, लेटरल और तीसरा होता है इंटरकैलेरी। हमेशा आप सबको बताते हैं, क्या बोलते हैं? इंटरकैलेरी। और यही हमेशा बोलने के कारण आपको याद भी हो चुका होगा कि जो मेरिस्टेमेटिक, क्योंकि देखिए प्रैक्टिस ही एक ऐसा चीज़ है जबकि आपको सफलता दिला सकता है, क्योंकि यह क्या होगा ना कि आपके बार बार क्वेश्चन आते रहेंगे और बार बार क्या होंगे, रिपीट होता रहता है, जिससे कि आपके दिमाग पर हमेशा बना रहता है। तो जो विभाज्योतक होता है, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू जो होता है, इसको तीन भागों में, एपिकल, लेटरल और इंटरकैलेरी, यह तीन भाग में होता है। एपिकल, लेटरल और इंटरकैलेरी। एपिकल क्या करता है, यह शीर्ष को क्या करता है, पौधे के शीर्ष भाग पर और जड़ भाग में पाए जाते हैं। यह पौधे के शीर्ष को बढ़ाने में और पौधे के जड़ को बढ़ाने में जो भाग लेता है वह एपिकल होता है। यानी कि पौधे को जो आगे विभाजित कर करके विभाजित जो करता है, या क्योंकि विभाजन यह तीनों के तीनों विभाजित होने वाला है, तो जो एपिकल होता है यह पौधे के शीर्ष पर विभाजित करता है और तने के जड़, मतलब कि जो पौधे होते हैं उनके जड़ पे, क्योंकि शीर्ष पे विभाजन करेगा तभी विभाजित करके क्या होगा, आगे की ओर बढ़ जाता है। उसी प्रकार पौधे के जड़ में जब विभाजन करता है तो जड़ क्या होता जाता है, नीचे की ओर जाता है। तो एपिकल क्या करता है, यह पौधे के शीर्ष भाग पे और जड़ भाग में पा, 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 मिलता है, जिससे कि पौधे बढ़ सकते हैं। लेटरल क्या करता है ना कि आप सबको हमेशा बताते हैं, हमेशा एक फिगर भी दिखाते होंगे, ऐसे दिखाते हैं, फिगर दिखाते होंगे तो ऐसा करके होता है, एक पौधा दिखाते हैं, क्या होता है, पौधा दिखाते हैं जिसमें कि ऐसे निकल के आता है और आपको ऐसे से एक ऐसे करके दिखाते हैं, ठीक है। तो जो ऊपर वाला भाग होता है इसको एपिकल बोलते हैं, और एक आपको ऐसे करके दिखाते होंगे, ऐसे रहता है। यह क्या करता है ना कि पौधे के मोटाई को बढ़ाता है, जिससे कि जो छल्ला होता है, देखते हैं ना जब गिनते हैं, कहता है कि पेड़ पौधे की जो छल्ला किसको बताता है, तो उसके आयु को बताता है। तो जो छल्ला में वृद्धि करता है वह क्या करता है, लेटरल करता है। कौन करता है, जो लेटरल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होता है, यह तने की मोटाई में वृद्धि करता है। जबकि इंटरकैलरी क्या करता है ना कि यहाँ से भी रोक देगा और यहाँ से भी रोक देगा, क्योंकि यहाँ पर भी अवरुद्ध कर देता है और यहाँ पर भी अवरुद्ध हो जाता है, जिससे से तना क्या होता है, बगल में कनखा फोड़ के टूटने लगता है। तो ये सारे के सारे आपको याद रखना होता है, कभी दिखा देंगे। आज थोड़ा सा प्रॉब्लम है टाइम का, क्योंकि आज नहीं हो पाता है, तो कभी आपको दिखा, क्योंकि हर रोज दिखाते हैं तो आपको याद रखना होगा कि तने के छल्ले में मतलब कि मोटाई में आकृति और वृद्धि में सहायक कौन होता है, तो वे होता है आपके कौन होते हैं, तो वर्टिकल मेरिस्टेमेटिक, एपिकल, लेटरल, तो कहेंगे कि लेटरल, क्योंकि एपिकल से यह तना मतलब कि वृद्धि करता है, यह पौधे के शीर्ष भाग पर पाया जाता है और जड़ भाग में पाया जाता है, जिसे पौधे क्या हो सकते हैं, लंबे होते हैं और जड़ लंबे होते हैं। जो वर्टिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होता है, जिसे इंटरकैलरी कहते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ये क्या करते हैं, आपके नए नए तने फोड़ने में कार्य करता है। कैम्बियम और ये सारे के सारे क्या होता है, वृद्धि होता है लेटरल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में ही। कैम्बियम और जो कैम्बियम पता है ना कि कैम्बियम, जाइलम और फ्लोएम के जो भाग होते हैं वे सारे के सारे हैं। अगले, निम्नलिखित में से किस प्रकार के प्रजनन सबसे अधिक विविधता को उत्पत्ति करेगा? आपको बताना है कि किस प्रकार के विभाजन होगा, मतलब कि किस प्रकार का प्रजनन होगा जिसमें विविधता अलग, अलग अधिक देखने को मिलेगा। द्विविखंडन, पुनर्जनन, लैंगिक या अलैंगिक। आप लोग आंसर करेंगे कि कैसे होगा। तो ये आपका आज का लास्ट क्वेश्चन होगा इस सेशंस का। आज करंट नहीं करा पा रहे हैं भाई, थोड़ा सा प्रॉब्लम है क्योंकि चार्ज नहीं है, चार्ज खत्म हो गया क्योंकि हम आज लेट आए ही हैं, दूसरे तरफ गए हुए थे, इसलिए आज करंट नहीं हो पाएगा क्योंकि यह रिकॉर्ड ही नहीं हो पाएगा, इसलिए तो आज क्योंकि आज क्लास भी नहीं हो पाता, क्योंकि आए हैं तो पीपीटी बनाया है, पीपीटी बना के क्लास को अरेंज किए हैं तब तक से, क्योंकि आपको पता है बनाने में समय लगता है, बनाए हैं। ऐसे तो current affairs का भी सेशंस देखिए बना दिए हैं, करंट का भी क्वेश्चंस बना दिए हैं, लेकिन क्या करेंगे, चलिए कल करा देंगे करंट को। तो इसको कर लीजिए आज कि प्रजनन किस में, तो सबको पता है कि जो दो प्रकार के जनन होते हैं, दो प्रकार के जनन होते हैं, एक लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। लैंगिक जनन में क्या होते हैं, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। लैंगिक जनन में जीव के दो विष्ट भाग लेते हैं, क्या करते हैं, जो के जीव के दो विष्ट भाग लेते हैं, दो विष्ट भाग लेते हैं, जिसमें एक होता है नर और दूसरा क्या होता है मादा। नर जो दो युग्मक के रूप में, नर क्या होता है अपने शुक्राणु के रूप में, और जबकि मादा अंडाणु के रूप में यह होता है, ठीक है।
तो नर पार्ट्स और मादा पार्ट्स जिसमें लेते हैं वे लैंगिक जनन में, जबकि अलैंगिक जनन में इसमें जीव के कोई दो विष्ठ भाग नहीं लेते हैं, जीव के सिर्फ एक ही विष्ठ भाग लेता है। और अलैंगिक जीव जो होते हैं इसमें विविधता देखने को नहीं मिलता है, यह जैसे होते हैं अपने जनक के समान ही होते हैं। जबकि लैंगिक जनन में सबसे अधिक विविधता देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें जीव के दो विष्ठ भाग लेते हैं और जब दो विष्ठ भाग लेंगे तो दोनों जीव के विष्ठ जो होंगे अलग अलग होते हैं, इसलिए लैंगिक जनन में जो होगी अधिक विविधता देखने को मिलती है। तो ये थे आज के लास्ट क्वेश्चंस। आज करंट नहीं हो पाएगा, हम लोग इस करंट को कल कर लेंगे, कल वाले सेशंस में। कल वाला सेशंस होगा, अब कल से जो क्वेश्चंस होगा ना, कल से आपका रेगुलर क्लास, क्योंकि भाई कभी-कभी ऐसा होता है जो कि काम आ जाता है, कहीं जाना पड़ता है, तो उस बातों को भी आप समझिए, अन्यथा क्लास नहीं बंद होगा। क्योंकि आप सबों के लिए हम लोग को सपना है group d में एक सीट अपनी हो पक्की, इसलिए हम लोग लगातार जुड़ते रहेंगे। और अपने दोस्तों की भी जोड़िए जो इस सदमे में टूट चुके हैं कि मेरा एनटीपीसी नहीं निकलेगा, उनको जोड़ के लाइए कि वे group d जरूर निकालेंगे। इस विश्वास के साथ आप जुड़े रहिए, क्योंकि इस यूट्यूब चैनल्स पे हम लोग group d से रिलेटेड क्वेश्चंस को ही पढ़ रहे हैं। तो चलिए इसी के साथ अपना ख्याल रखिएगा, तब तक के लिए good bye, take care, bye bye.